हेलो एवरीवन, मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दीपावली का त्यौहार आ रहा है। घर में तरह तरह की मिठाइयाँ बनती हैं। मिठाइयों में कंडेंस मिल्क भी डाला जाता है, जिससे मिठाइयों का टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा हो जाता है। आज मैं दो तरह की कंडेंस मिल्क की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। एक जो दूध से बनती है और एक इंस्टेंट वाली जो पाँच मिनट में बन के तैयार हो जाती है। और ये घर में बनाई है तो ये काफ़ी मात्रा में बनती है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकॉन ज़रूर क्लिक करें ताकि मेरी रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए फिर कंडेंस मिल्क बनाते हैं। सबसे पहले दूध से कंडेंस मिल्क बनाएँगे। दूध से कंडेंस मिल्क बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 1 लीटर फुल क्रीम दूध लिया है। ये भैंस का दूध है। इसे गैस पे गर्म करने को रख दिया है। गैस की आंच स्लो की है। दूध में उबाल आने से पहले इसमें 150 ग्राम चीनी डाल देंगे। कंडेंस मिल्क बनाते समय अगर चीनी पहले डाला तो कंडेंस मिल्क का कलर बहुत ही अच्छा आता है। बनने के बाद यह कंडेंस मिल्क कैरमलाइज जैसा होता है। चीनी डालने के बाद गैस की आंच तेज करेंगे और दूध को उबालेंगे। इसे लगातार घुमाते रहेंगे ताकि चीनी अच्छे से गल जाए। अब इसमें उबाल आ चुका है। अब गैस का फ्लेम मीडियम करेंगे और दूध को इसी तरह उबलने देंगे। इसे इसी तरह बीच-बीच में घुमाते रहना है ताकि दूध जले नहीं। जब तक दूध गाढ़ा नहीं हो जाता इसे इसी तरह पकाना है। लगभग 20 मिनट हो चुके हैं, दूध काफ़ी गाढ़ा हो गया है। अब गैस की आंच बंद कर देंगे क्योंकि ठंडा होने के बाद ये और भी गाढ़ा हो जाएगा। अब कंडेंस मिल्क ठंडा हो गया है और ये काफ़ी गाढ़ा भी हो गया है और इसका कलर भी मार्केट जैसे कंडेंस मिल्क जैसा है। दूध से बना होममेड कंडेंस मिल्क तैयार है। Instant कंडेंस मिल्क बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है 100 ग्राम मिल्क पाउडर, 50 एम एल दूध और आधा चम्मच घी। ये मिल्क मेड बन के पाँच मिनट में रेडी हो जाता है। सबसे पहले दूध को मिल्क पाउडर में डालेंगे और इसे अच्छे से मिलाना है ताकि गर्म करते समय इसमें गुठलियाँ ना बने और ये स्मूथ बैटर बन जाए। अब एक पैन को गर्म करेंगे। बैटर डालते समय गैस की फ्लेम लो होनी चाहिए और फिर इसे लगातार घुमाना है ताकि यह नीचे से जले नहीं। अब इसमें चार चम्मच चीनी भी डाल देंगे। मैं चीनी मेंशन करना भूल गई थी। और इसे फिर लगातार अच्छे से घुमाना है ताकि चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाए और ये नीचे से जले भी नहीं। अब इसमें आधा चम्मच घी डालेंगे और फिर से इसे लगातार घुमाते रहना है। जब घी बैटर में अच्छे से मिक्स हो जाए तो गैस बंद कर देंगे। अब इंस्टेंट कंडेंस मिल्क भी रेडी है। ये भी काफ़ी थिक हो चुका है। ये चार से पाँच मिनट में बन के रेडी हो गया।
इसका कलर और टेक्सचर कंडेंस मिल्क की तरह है। दोनों कंडेंस मिल्क को एयर टाइट जार में भर के पंद्रह से बीस दिन के लिए रख सकते हैं और जब भी घर में केक, खीर, मिठाइयाँ बनानी हो, इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरी रेसिपी का पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा बनाया हुआ दोनों कंडेंस मिल्क आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें ताकि मैं नई नई रेसिपी आपके साथ शेयर करती रहूँ और आप भी इसे घर में ज़रूर बनाएँ।